सुप्रभात प्यारे बच्चों, हिंदी ई शिक्षण कार्यक्रम में आपका स्वागत है। अपने पाठ्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम व्याकरण नयन पुस्तक से पाठ दस सर्वनाम का अध्ययन करेंगे। आइए शुरू करते हैं बच्चों पाठ दस सर्वनाम। नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़िए। स्वाति अच्छी लड़की है। स्वाति स्कूल जा रही है। स्वाति की माँ भी स्वाति के साथ है। इन वाक्यों में स्वाति का प्रयोग चार बार हुआ है। तीन वाक्य हैं और चार बार स्वाति शब्द का प्रयोग हुआ है। अब कुछ वाक्य और पढ़िए। स्वाति अच्छी लड़की है, वह स्कूल जा रही है। उसकी माँ भी उसके साथ है। यहाँ हमने स्वाति स्वाति शब्द का ही प्रयोग किया। दूसरे वाक्य में हमने स्वाति की जगह वह शब्द का प्रयोग किया और तीसरे वाक्य में हमने स्वाति की जगह उसकी और उसके शब्द का प्रयोग किया। स्वाति जैसा कि आप नाम नाम है, आप जानते ही हैं, स्वाति एक नाम है। तो नाम है तो वो क्या है? संज्ञा शब्द है। नाम वाले शब्द कौन से होते हैं? संज्ञा शब्द होते हैं। अब संज्ञा के स्थान पर हमने यहाँ इन शब्दों का प्रयोग किया, वह, उसकी और उसके, और ये शब्द सर्वनाम है। तो इस तरह से संज्ञा के स्थान पर हम जो शब्द प्रयोग करते हैं वे सर्वनाम होते हैं। अगर हम इसको इसी तरह से बोले, हर बार कोई भी वाक्य बोल रहे हैं और हर बार हम स्वाति का नाम बोलते रहें तो वह कुछ अटपटा सा लगेगा। इसीलिए हमने स्वाति संज्ञा शब्द की जगह सर्वनाम का प्रयोग किया है और इस तरह से हम संज्ञा सर्वनाम की परिभाषा दे सकते हैं कि संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम।
पुरुषवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग बोलने वाला अपने लिए, सुनने वाले के लिए या किसी अन्य व्यक्ति के लिए करता है, उसे पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे, मैं कविता लिखूँगा, तुम चित्र बनाओ, वह गीत गाएगा। ऊपर दिए गए वाक्यों में बोलने वाले ने अपने नाम के स्थान पर मैं का प्रयोग किया है। मैं कविता लिखूँगा, अपने नाम के स्थान पर मैं का प्रयोग। तुम चित्र बनाओ, इस वाक्य में तुम का प्रयोग सुनने वाले के लिए, तुम चित्र बनाओ। वह गीत गाएगा, और इस वाक्य में किसी अन्य व्यक्ति के नाम के स्थान पर वह शब्द का प्रयोग किया गया है। वह गीत गाएगा, यानी कोई अन्य व्यक्ति है, किसी के बारे में बात हो रही है। तो यहाँ ऐसे मैं, तुम और वह ये सर्वनाम शब्द हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम हैं, इनका प्रयोग किया गया है। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद हैं। उत्तम पुरुष, इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग बोलने वाला अर्थात कहने वाला या लिखने वाला अपने लिए करता है। जैसे मैं, हम, मुझे, हमारा, मैंने आदि। जैसे इससे कोई वाक्य बनाकर देखें, हम हम कल दिल्ली जाएँगे, यानी जो बात कर रहा है, जो कहने वाला है, वो अपने लिए इस शब्द का प्रयोग कर रहा है। मध्यम पुरुष, इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग सुनने वाले के लिए किया जाता है। जैसे तुम, आप, तुम्हारा, तुझे आदि। तुम तुम घर जाओ। आप, आपका क्या नाम है? तो इसमें हम जो वाक्य का प्रयोग, जो इस शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, वो सुनने वाले के लिए कर रहे हैं। उससे पूछा जा रहा है कि आपका क्या नाम है। अन्य पुरुष अन्य पुरुष, इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग बोलने वाले या सुनने वाले के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति के लिए किया जाता है। जैसे वह, वे, उनका, इसे, उन्हें आदि।
वह वह कौन है? वे कहाँ जा रहे हैं? कोई भी इस तरह से वाक्य बनाकर देखिए, आपको समझ में आएगा कि इस शब्द का प्रयोग हम किसी अन्य व्यक्ति के लिए कर रहे हैं। सर्वनाम का अगला भेद है निश्चयवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति की ओर संकेत करते हैं, उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे, यह मनुज का घर है, वे मेरे खिलौने हैं, वह मेरी पुस्तक है। इन वाक्यों में किसी वस्तु की तरफ़ संकेत किया जा रहा है, जैसे यह मनुज का घर है, यह, वे मेरे खिलौने हैं, वे, वह मेरी पुस्तक है, वह। तो इसीलिए ये निश्चयवाचक सर्वनाम है। यह, वह आदि शब्दों का प्रयोग पुरुषवाचक तथा निश्चयवाचक सर्वनाम में होता है। ये जब किसी व्यक्ति या वस्तु के नाम के स्थान पर आते हैं तो पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं, परंतु जब किसी की ओर संकेत करते हैं तो निश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं। जैसे, वह आज विद्यालय नहीं गया, पुरुषवाचक सर्वनाम। वह वह आज विद्यालय नहीं गया, यहाँ वह शब्द किसी के नाम के स्थान पर आया हुआ है, तो इसीलिए ये पुरुषवाचक सर्वनाम है। मेरा विद्यालय वह है, ये निश्चयवाचक सर्वनाम है, क्योंकि यहाँ विद्यालय की ओर संकेत किया गया है कि मेरा विद्यालय वह है। अगला सर्वनाम का भेद है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध नहीं होता, उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। अर्थात ऐसे सर्वनाम शब्द जो किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु के बारे में नहीं बताते, वे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे उदाहरण से समझते हैं, कोई रो रहा है, कोई रो रहा है, कोई, पर हम निश्चित तौर पर नहीं कह सकते कि कौन, तो यहाँ कोई जो है अनिश्चयवाचक सर्वनाम है।
दूध में कुछ पड़ा है, कुछ, ये भी अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। किसी से मदद ले लो, अब ऐसा बोला गया कि किसी से मदद ले लो, किससे ऐसा कुछ निश्चित तौर पर नहीं बताया गया, तो इसीलिए ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, क्योंकि यहाँ किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध नहीं हो रहा इन सभी वाक्यों में, इसलिए ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। सर्वनाम का अगला भेद है संबंधवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से परस्पर संबंध का बोध होता है उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जो बोएगा वह काटेगा। जो और वह में जो संबंध है, संबंध बता रहा है, इसीलिए संबंधवाचक सर्वनाम है। जैसा करोगे वैसा भरोगे, या जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो इन वाक्यों में जैसा, वैसा, जिसकी, उसकी, ये सर्वनाम शब्दों से उनके आपसी संबंध का बोध करा रहे हैं, मीन्स उसके बारे में हमें बता रहे हैं, इसीलिए ये संबंधवाचक सर्वनाम है। सर्वनाम का अगला भेद है प्रश्नवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द प्रश्न पूछने के लिए प्रयोग किए जाते हैं उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। यह तो बहुत ही साधारण है बच्चों, कोई भी वाक्य जिसमें प्रश्न पूछा जाए, इस तरह के वाक्य जो प्रश्नवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आते हैं। जैसे छत पर कौन बैठा है, रोहित क्या खाएगा, यह पत्र किसने फाड़ा, या मैं आपसे पूछूं आपका क्या नाम है। इस तरह से कोई भी वाक्य जिसमें प्रश्न पूछा जाए वे प्रश्नवाचक सर्वनाम होते हैं। आगे है निजवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग कर्ता के साथ अपनेपन का बोध कराने के लिए किया जाता है उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। कर्ता सब्जेक्ट को हम बोलते हैं, कर्ता यानी किसी काम को करने वाला। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग कर्ता के साथ अपनेपन का बोध कराने के लिए, अपनेपन की फीलिंग को प्रकट करने के लिए किया जाता है, उन्हें हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे उदाहरण से हम इसको समझते हैं, तुम अपना काम आप करो, मैं अपना काम स्वयं करूँगा या गौरव अपने आप चला जाएगा। तुम अपना काम आप करो। इस वाक्य में आप, तुम का संबंध अपने आप से कि वो अपना काम आप करे। मैं अपना काम स्वयं करूँगा, मैं का संबंध स्वयं से। गौरव अपने आप चला जाएगा, इस तरह से गौरव का संबंध अपने आप से। इन्हीं चीज़ों का इसमें पता चल रहा है, इन्हीं चीज़ों का हमें बोध हो रहा है। तो इस तरह से ये निजवाचक सर्वनाम है। इसमें आमतौर पर ऐसे ही शब्दों का प्रयोग किया जाता है, आप, स्वयं, अपने आप। पुरुषवाचक और निजवाचक सर्वनाम में अंतर। आप शब्द का प्रयोग पुरुषवाचक और निजवाचक दोनों सर्वनामों में किया जाता है। आपने पीछे देखा ही था, आप शब्द का प्रयोग हमने पुरुषवाचक में भी किया था और यहाँ भी निजवाचक में भी हम आप शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। जहाँ आप शब्द का प्रयोग सुनने वाले के लिए किया जाता है, वहाँ पुरुषवाचक सर्वनाम होता है। तथा जहाँ कर्ता का, कर्ता के साथ अपनेपन का बोध कराने के लिए आप शब्द का प्रयोग किया जाता है, वहाँ निजवाचक सर्वनाम होता है। आइए उदाहरण से समझते हैं कैसे। जैसे एक उदाहरण है, आप कहाँ जा रहे हैं? आप कहाँ जा रहे हैं, इसमें आप शब्द का प्रयोग पुरुषवाचक सर्वनाम के रूप में प्रयोग हुआ है। ठीक है, जहाँ कर्ता के साथ अपनेपन का बोध होगा वहाँ निजवाचक सर्वनाम में होगा। जैसे यह कार्य मैं आप कर लूँगा, ये निजवाचक सर्वनाम है। यहाँ आप का प्रयोग अपने आप के लिए हुआ है कि मैं स्वयं इस काम को कर लूँगा, इसीलिए ये निजवाचक सर्वनाम है। और यहाँ इसमें आप का प्रयोग सुनने वाले के लिए हुआ है तो ये पुरुषवाचक सर्वनाम है। आइए बच्चों दोहराएं, आज हमने क्या सीखा। आज हमने जाना सर्वनाम किसे कहते हैं। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के छह भेद हैं: पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक तथा निजवाचक। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष तथा अन्य पुरुष। और लास्ट में हमने चैप्टर में जाना था, आप शब्द का प्रयोग पुरुषवाचक और निजवाचक दोनों सर्वनामों में किया जाता है। इस पाठ को अच्छी तरह समझने के लिए बार-बार पढ़ें। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।